नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, शिक्षकों का एक 30 दिवसीय कंप्यूटर प्रशिक्षण चल रहा है और आज दिनांक 5 फरवरी 2021 को इस प्रशिक्षण का 20वां दिन था। साथियों, आज का सेशन बहुत ही शानदार रहा। geogebra की मदद से बहुत सारी चीज़ें आज बताई गई, किस तरह से geogebra की मदद से हम रिसोर्स बना सकते हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए। सबसे पहले geogebra की मदद से त्रिभुज के कोणों के बारे में बताया गया, किस तरह से रिसोर्स बनाकर हम बच्चों को पढ़ा सकते हैं। उसके बाद लाइन एंगल्स के बारे में बताया गया, कोटि पूरक और संपूरक कोण के बारे में बताया गया। काफ़ी कुछ आज बताया गया और बहुत ही शानदार आज का सेशन रहा। सब सेशन की सभी वीडियो मैं आपको कल सुबह तक उपलब्ध करा दूंगा और आप इन वीडियो को जरूर देखें, इन रिसोर्सेज को जरूर देखें और देखें कि किस तरह से हम अपने बच्चों को गणित पढ़ा सकते हैं इन रिसोर्सेज को बनाकर geogebra की मदद से। साथियों, उससे पहले आज का असाइनमेंट देख लेते हैं कि आज के असेसमेंट में कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए और उनके क्या-क्या उत्तर होंगे। असेसमेंट को करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया है, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है और अपना असेसमेंट करना है। जो शिक्षक साथी इस प्रशिक्षण में शामिल नहीं हो पाए वे भी असेसमेंट को कर सकते हैं और इसके साथ-साथ वीडियो को देखकर, जो मैं वीडियो आपको प्रतिदिन उपलब्ध कराता हूं, अपना प्रशिक्षण में बताई गई बातों को सीख सकते हैं। तो साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative वीडियो व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाया हुआ है। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज के असेसमेंट में कौन-कौन से प्रश्न दिए गए हैं। इसके लिए हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, क्योंकि इसमें ही हमने लिंक दिया हुआ है। आपको भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक को टच करना है। जैसे ही हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाते हैं और लिंक को टच करते हैं, हम लिंक को टच करते हैं तो ये हमसे पूछेगा क्रोम में खोलना चाहते हैं या ब्राउजर में। मैं इस पे ब्राउजर पे क्लिक कर देता हूं, आप क्रोम पे भी कर सकते हैं और इसको हम ओपन कर लेते हैं। फिर दोबारा से हमसे पूछता है ये, तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। इस तरह से असेसमेंट आज का हमारे सामने है, thirty day computer literacy workshop assessment, day twenty work education tool GeoGebra.
तो इसमें सबसे पहले आपको अपना ईमेल एड्रेस, आप अपना ईमेल एड्रेस डाल देंगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका नाम, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। उसके बाद डेजिग्नेशन, इसमें आप चूज कर लेंगे, आप हेड टीचर हैं, असिस्टेंट टीचर हैं या अदर्स हैं। मैं असिस्टेंट टीचर पे क्लिक कर देता हूं। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका स्कूल नेम, यहाँ पर अपना स्कूल नेम लिख देंगे। उसके बाद आपका ब्लॉक आता है और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट में आपको चूज करना है। यहाँ पर मैं चूज कर लेता हूँ और अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं। ये हमारा मुजफ्फरनगर मैंने इसमें सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर अपना डालना है या व्हाट्सएप नंबर अपना डालना है। तो सबसे पहला प्रश्न है हमारा, चेक बॉक्स में से किसी ऑब्जेक्ट को प्रदर्शित करने के लिए ऑब्जेक्ट की किस प्रॉपर्टीज में जाना होगा। मान लीजिए आपको चेक बॉक्स में किसी ऑब्जेक्ट को आपको प्रदर्शित करना है तो उसके लिए आपको ऑब्जेक्ट की किस प्रॉपर्टीज में जाना होगा। तो इसमें आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है बेसिक टैब, दूसरा है स्क्रिप्ट टैब, तीसरा है आपका एडवांस टैब और चौथा है आपका स्टाइल टैब। तो अगर आप चेक बॉक्स के किसी ऑब्जेक्ट को प्रदर्शित करना चाहते हैं तो आपको एडवांस टैब इस पर क्लिक करना होगा। तो हम तीसरे ऑप्शन पे क्लिक करते हैं एडवांस टैब पर। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, स्लाइडर टूल से किस तरह के मानों को नियंत्रित कर सकते हैं। इसके आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, नंबर एंड इंटीजर्स, बी है आपका नंबर एंड एंगल्स, और सी है आपका एंगल एंड इंटीजर्स, और डी है आपका ऑल। तो जो आपका स्लाइडर टूल होता है geogebra में, उससे आप नंबर्स के मान को भी नियंत्रित कर सकते हैं, जो स्लाइडर टूल ऊपर आपको दिखाया गया था, इंटीजर्स के मान को भी नियंत्रित कर सकते हैं और इसके साथ साथ एंगल के मान को भी नियंत्रित कर सकते हैं। यानी कि इसका आंसर हमारा डी होगा, यानी सभी, तो डी पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, रोटेट अराउंड पॉइंट टूल से किसी ऑब्जेक्ट को किसके सापेक्ष रोटेट, रोटेट करा सकते हैं। यानी रोटेट अराउंड पॉइंट टूल है हमारा जो उसमें geogebra में, मान लीजिए हमें किसी ऑब्जेक्ट को किसके सापेक्ष रोटेट कराना है, किसी कोण के सापेक्ष, किसी बिंदु के सापेक्ष, सी दोनों के सापेक्ष और डी इनमें से कोई नहीं। तो आप किसी कोण के सापेक्ष भी उसको रो-, रोटेट करा सकते हैं रोटेट अराउंड पॉइंट टूल को, और किसी बिंदु के सापेक्ष भी आप इसको रोटेट करा सकते हैं। तो इसका मतलब इसके आंसर जो होगा वो हमारा सी होगा। सी पे हम क्लिक करते हैं, यानी कि दोनों के सापेक्ष। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर चार, geogebra में भिन्न के मान को प्रदर्शित करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? टेक्स्ट बॉक्स टूल्स में सिंबल्स का, टेक्स्ट बॉक्स टूल्स में ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके, टेक्स्ट बॉक्स टूल में लेटेक्स फॉर्मूला से ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करके, और इनमें से कोई नहीं। मान लीजिए हमें जियोजेब्रा में भिन्न के मान को प्रदर्शित करना है तो उसके लिए हमें टेक्स्ट बॉक्स में जाना होगा और टेक्स्ट बॉक्स में लेटेक्स फॉर्मूला होगा, उस पर आप क्लिक करेंगे लेटेक्स फॉर्मूले पे, और उसमें से आपको फिर ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना होगा। तो इसमें आपका सी ऑप्शन सही होगा, सी पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे सामने है, सर्कुलर सेलेक्ट सेक्टर टूल का प्रयोग करने से किन किन ऑब्जेक्ट को क्रमशः सेलेक्ट करना होगा। मान लीजिए सर्कुलर सेक्टर टूल का प्रयोग करना है आपको, तो आपको सबसे पहले ये आपके ऑप्शन दिए गए, प्रारंभिक बिंदु, केंद्र बिंदु, अंत्य बिंदु। बी है आपका प्रारंभिक बिंदु और केंद्र बिंदु, और सी है आपका केंद्र बिंदु, प्रारंभिक बिंदु और अंत्य बिंदु, और डी है आपका प्रारंभिक बिंदु और अंत्य बिंदु। मान लीजिए आप सर्कुलर सेक्टर टूल का प्रयोग कर रहे हैं और उसमें आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको केंद्र बिंदु को सेलेक्ट करना होगा। केंद्र बिंदु को सेलेक्ट करने के बाद प्रारंभिक बिंदु को सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद जो अंत्य बिंदु है उसको सेलेक्ट करना होगा, यानी आपका इसका भी सी ऑप्शन सही होगा। देखिए इसका आपका फाइव का सी है, एक बार फिर देख लीजिए, फोर्थ का भी सी है और थर्ड का भी हमारा सी है और सेकंड का हमारा डी है और फर्स्ट का भी हमारा सी है। तो इस तरह से आप इनके आंसर दे देंगे। उसके बाद आपका आता है आज का सेशन आपको कैसा लगा। आज का सेशन बहुत ही शानदार था, उनकी मैं तीन चार वीडियो आपको उपलब्ध कराऊंगा, आप उन वीडियो को जरूर देखिए, बहुत ही शानदार वीडियो है। तो ये इसमें हम एक्सीलेंट लिखेंगे। उसके बाद दूसरा प्रश्न है हमारा, क्या आप प्रशिक्षण में सीखी गई चीजों को अपने शिक्षण कार्यों में प्रयोग करेंगे? Yes, no, maybe, don't know. तो हाँ, हम इसको प्रयोग, तो इसमें हम यस पे क्लिक कर देते हैं और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो साथियों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।